Hello everyone, sorry for delay. Actually मैं थोड़ा बिज़ी था, इस वजह से रेगुलर वीडियो नहीं आ पा रही थी। बट अभी मैं कंटिन्यू कोशिश करूँगा कि हर वीक एक वीडियो अपलोड करूँ। तो आज का टॉपिक ROYAL ENFIELD पे है, क्लच को लेके। मैंने बहुत बार नोटिस किया है, जनरली होता क्या है कि जब बहुत लोग बाइक राइड करते हैं तो वो क्या करते हैं कि क्लच, जैसे कि ये क्लच ओपन है, ठीक है, हाफ क्लच में गाड़ी को चलाते, ऐसे हाफ क्लच में। ये आपको मिस्टेक नहीं करना है। हाफ क्लच में क्या होगा कि आपका गाड़ी का जो क्लच प्लेट है उसको जलने की संभावना ज़्यादा होती है। इस वजह से कोशिश करें कि या तो आप जब आपको फ्री गाड़ी रन करवाना है तो आप पूरा क्लच दबा दें, या तो जब आप गियर शिफ्ट करते उसी टाइम क्लच दबाएँ, बाकी टाइम आप क्लच को ना दबाएँ, उसको ऐसे ही ओपन रहने दें। और उसके बाद अगर आपको गियर चेंज करना है तो फुल क्लच दबा के गियर को चेंज करें। बहुत लोग क्या करते हैं कि हाफ क्लच ही दबा के गियर चेंज करते हैं, उससे क्या होगा कि बाइक में प्रॉब्लम होगी, इंजन की स्मूथनेस कम होगी। तो ये सब चीज़ का ध्यान रखें। और प्लस क्लच का जो एडजस्टमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ज़्यादा क्लच को लूज़ ना करें, बहुत ज़्यादा टाइट भी ना करें। अगर बहुत ज़्यादा लूज करेंगे उसमें भी प्रॉब्लम होगा, बहुत ज़्यादा टाइट करेंगे उसमें भी प्रॉब्लम होगा। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन था जो कि मैं नोटिस करता था बहुत टाइम, तो इसी को लेके अकॉर्डिंग टू दिस मैंने ये वीडियो बनाया। और साथ ही साथ अपने बाइक को अच्छे से मेंटेन करें। एयर प्रेशर जो है दोनों टायर का, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि कितना पीएसआई होना चाहिए, वो मेंटेन करके रखें। इससे क्या हुआ कि आपका गाड़ी का जो माइलेज है वो भी अच्छा रहेगा। और ये तो मेरा बी एस फाइव मॉडल है तो अच्छा है। बाकी अपने चेन वगैरह को ल्यूब करते रहें, चेन लुब्रिकेंट और चेन क्लीनर इसका यूज़ करें प्रॉपरली। इससे क्या होगा कि आपका गाड़ी स्मूथ चलेगा। प्लस मेंटेनेंस में रखें गाड़ी को, टाइम टू टाइम सर्विसिंग करवाएं, फ्यूल वगैरह चेंज करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट कि क्लच, जब भी आपको गियर शिफ्ट करना है तो क्लच हाफ क्लच दबा के नहीं, फुल क्लच दबा के ही आप गियर को चेंज करें, हाफ क्लच नहीं। Okay, thanks for watching and sorry, ये मेरा बी एस फोर मॉडल है, बी एस फाइव नहीं, sorry to say that. And thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।